इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Valzaar-H 160 टैबलेट दो दवाओं से मिलकर बना है। यह विभिन्न तरीकों से हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है। यदि हाई ब्लड प्रेशर का इलाज नहीं किया जाता है तो आगे चलकर हार्ट अटैक, स्ट्रोक और किडनी फेल होने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। आप Valzaar-H 160 टैबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं। Dose आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें। जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है। इसमें डायूरेटिक यानी कि वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है, इसलिए सोने के चार घंटे पहले इस दवा को लेने से बचना बेहतर रहता है। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं तब भी अधिक लाभ के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करें। आमतौर पर हाई ब्लड प्रेशर में लक्षण नहीं होते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका हार्ट अटैक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है। The most common side effect is dizziness. Other side effects include feeling tired, nausea, diarrhea, headache, and decreased blood pressure. बार बार पेशाब आना इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं है। यह हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड का उद्देश्य है और यह आपके ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है। आपको अन्य साइड इफेक्ट का अनुभव हो सकता है, लेकिन अधिकतर दुर्लभ हैं। हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड के कारण कभी-कभी आपकी आंखों में दबाव बढ़ सकता है और अगर इलाज नहीं किया जाता है तो आंखों को स्थायी नुकसान हो सकता है। आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले लीफलेट को ज़रूर पढ़ें और अगर आप साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपकी खुराक को एडजस्ट करना या किसी अन्य दवा को ट्राई करना संभव हो सकता है। डॉक्टर की सलाह के बिना है पोटेशियम सप्लीमेंट या सॉल्ट सब्स्टिट्यूट का इस्तेमाल न करें। गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है। अगर आपको किडनी या लिवर की बीमारी, हृदय संबंधी समस्या है या डायबिटीज है तो आपको इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछना चाहिए। शराब पीना आपके ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है और इससे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।